दौड़ते भागते हुए गर्मी में सुबह सुबह आप इसे अपने नाश्ते में खाएंगे तो पूरा दिन तंदुरुस्त रहेंगे, क्योंकि इससे खाकर पेट भरा भरा रहेगा और काम करने की एनर्जी मिलेगी। एक साथ ज़्यादा लोगों के लिए अगर नाश्ता बनाना हो तो बड़ी ही आसानी से ये Recipe बन जाएगी और खाने में ये बहुत ही ज़्यादा Tasty लगती है। तो बच्चों से लेकर बड़ों तक सबको ये पसंद आएगी, क्योंकि हम इसको स्पेशल स्वाद के साथ बनाने वाले हैं। इसे सुबह नाश्ते में या Lunch में या डिनर में कभी भी हल्का फुल्का खाना हो तो बना सकते हैं, क्योंकि ये स्वाद और सेहत से भरा हुआ है। तो चलिए जल्दी से हम आज की हमारी Recipe शुरू करते हैं। पर सबसे पहले हेलो एवरीवन, Eat Yammiecious पर आपका स्वागत है। तो इसके लिए सबसे पहले हम एक प्रेशर कुकर को गैस पर गर्म होने के लिए रखेंगे और इसमें हम डाल देंगे ये एक टीस्पून देसी घी। और घी को हमें थोड़ा गर्म करना है और फिर हमें इसमें डालना है मखाना। तो यहाँ पर आप देखिए ये मैंने फुल मखाना लिया है, इसको इंग्लिश में फॉक्स नट और Lotus Seeds कहते हैं और अगर गुजराती में देखें तो इसको कमलदाना बीज कहा जाता है। ये बहुत ज़्यादा Healthy रहते हैं, बहुत ही न्यूट्रिशियस होते हैं ये। इसीलिए सुबह सुबह नाश्ते के ज़रिए हम इसे अपनी डाइट में लेंगे तो इसे खाने के ढेर सारे हमें फ़ायदे मिलेंगे। तो यहाँ पर बस हम इसे घी में थोड़ा सा भून लेंगे। थोड़ी ही देर में ये हल्का सा अपना कलर चेंज करने लगेंगे और क्रिस्पी हो जाएंगे। तो बस हमें इनको क्रिस्पी कर लेना है और फिर भुने हुए इन मखानों को हम प्लेट पर निकाल कर रख लेंगे और इन्हें हमें ठंडा कर लेना है और आगे इनका इस्तेमाल करना है। अब कुकर काफ़ी गर्म है तो जल्दी से इसमें हम एक टीस्पून देसी घी और डाल देंगे। यहाँ आप चाहें तो तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन देसी घी के भी अपने फ़ायदे होते हैं। इसे थोड़ा-थोड़ा करके अपनी डाइट में हमें ज़रूर से लेना चाहिए। तो यहाँ पर घी काफ़ी जल्दी से गर्म हो गया है। अब हम इसमें ये आधा कप Daliya डाल देंगे। Daliya को लापसी भी कहा जाता है और क्योंकि ये गेहूं का होता है तो बड़ी ही आसानी से सभी लोग इसे अपनी डाइट में ले सकते हैं। बच्चे, बड़े, बुजुर्ग, प्रेग्नेंट लेडी भी इन्हें अपनी डाइट में आसानी से इंक्लूड कर सकती हैं। इस Daliya को पहले हमें अच्छे से साफ़ करके लेना है और फिर इसे घी में अच्छा सा कलर आने तक और इसकी खुशबू आने तक हमें इन्हें भून लेना है। तो ये देखिए कुछ इस तरह का लाइट ब्राउन कलर आने लगे तब तक हमें Daliya को धीमे आंच पर अच्छे से चलाते हुए भुनना है। इसमें तकरीबन पाँच से छः मिनट का टाइम लगेगा। Daliya को भुनने में लगने वाला टाइम अगर आप हर बार के लिए बचाना चाहते हैं तो ढेर सारा Daliya आप घी में भूनकर ठंडा करके किसी एयर टाइट कंटेनर में स्टोर करके रख सकते हैं। और जब भी आपको ये Recipe बनानी हो तो Daliya को भुनने की जगह पर सीधा आपको कुकर में पानी के साथ साथ Daliya डाल देना है। तो यहाँ पर मैंने Daliya को भुना है और फिर हम इसमें पानी डाल रहे हैं। अब मैंने इसमें आधा कप Daliya के लिए ढाई कप पानी ऐड किया है, क्योंकि मैं इसमें Daliya के साथ साथ एक चीज़ और शामिल करने वाली हूँ। अगर यहाँ पर आप सिर्फ Daliya का ही इस्तेमाल करते हैं तो आपको यहाँ पर सिर्फ दो कप पानी इसमें ऐड करना है। तो यहाँ पर अब आप देखिए ये मैंने मूंग की दाल ली है, ये भिगोई हुई Moong Dal है। इसको मैंने आधा एक घंटा पहले पानी में भिगो कर रखा है और अब ये फूल चुकी है, काफ़ी सॉफ्ट हो चुकी है। तो इस दाल को हमें अब ये Daliya के साथ डाल देना है।
Daliya को दाल के साथ पकाने से बहुत अच्छा टेस्ट आता है और मूंग दाल वैसे भी बहुत ज़्यादा Healthy होती है। प्रोटीन से भरी हुई दाल डालने के साथ साथ हम इसमें अपनी पसंद से सब्जियां भी डाल सकते हैं। यहाँ पर मैंने क्या किया कि एक आलू को छील कर इस तरह से टुकड़ों में कट करके लिया है। कच्चा आलू है, इसको बस हम इस तरह से Daliya और दाल के साथ इसमें डाल देंगे। आप चाहें तो इसमें और भी सब्जियां डाल सकते हैं, जैसे कि गाजर, गोभी या मटर, क्योंकि हम इसको एक अलग अंदाज में बनाने वाले हैं। तो यहाँ पर फ़िलहाल मैंने सिर्फ इसमें आलू ऐड किया है और फिर हम इसमें नमक डाल देंगे और अच्छे से एक बार इसको मिला देंगे और फिर हमें प्रेशर कुकर का ढक्कन लगाना है और मीडियम आंच पर हम इसकी तीन सीटियाँ लगा लेंगे। इसके बाद जब कुकर का पूरा प्रेशर निकल जाएगा तब हम ढक्कन खोलेंगे। तो यहाँ पर आप देखिए जो Daliya है और जो दाल है वो काफ़ी अच्छे से पक गए हैं। आप देख सकते हैं ये काफ़ी खिला खिला लग रहा है, पूरा पानी इन्होंने अब्जॉर्ब कर लिया है और अब आगे हमें जब जितना पानी इसमें ऐड करने की ज़रूरत होगी हम अपनी पसंद से इसमें पानी ऐड कर लेंगे। यहाँ पर आलू को चेक कर लेते हैं कि आलू अच्छे से पका है या नहीं पका है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आलू काफ़ी अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। तो कुछ इस तरह से इन Daliya को और दाल को पकाने के बाद हम इन्हें साइड में रखेंगे और फिर इसके लिए स्पेशल वाला स्ट्रीट फूड स्टाइल हम इसके लिए एक मसाला बनाएंगे। तो चलिए देखते हैं कि वो हम कैसे बनाने वाले हैं। तो अब हम कढ़ाई में फिर से एक से दो चम्मच देसी घी को गर्म करेंगे। अब आप चाहें तो ये मसाला बनाने के लिए बटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें पहले हम ये एक टीस्पून राई डालेंगे और अच्छे से गर्म घी में जैसे ही हम राई डालेंगे तो राई अच्छे से चटकने लगेगी और इसका फ्लेवर अच्छे से रिलीज़ होकर घी में आएगा। फिर इसी के साथ साथ हम इसमें एक टीस्पून जीरा डाल देंगे और अब मेरे पास ये कुछ सूखे करी पत्ते हैं तो सात से आठ करी पत्ता हम इसमें डाल देंगे और फिर हम ये कुछ बारीक कटा हुआ लहसुन इसमें डाल देंगे। तकरीबन तीन से चार लहसुन की कलियों को मैंने छोटा-छोटा कट करके इसमें ऐड किया है। एक बार जब लहसुन का कलर चेंज हो जाएगा फिर हम इसमें बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे। तो ये मैंने एक बारीक कटा हुआ प्याज इसमें डाला है। अच्छे से प्याज को हमें भुनना है, थोड़ा इसका कलर चेंज हो जाए तब तक हम इसे भुनेंगे। अब इसमें हम डालेंगे ये एक टीस्पून क्रश किया हुआ अदरक और इसी के साथ साथ एक से दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च भी हम इसमें डाल देंगे। ये जो Daliya है हम सिंपल टेस्ट में नहीं बना रहे हैं, हम इसको स्ट्रीट फूड स्टाइल में बना रहे हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं प्याज को काफ़ी अच्छा सा कलर आने तक मैंने भून लिया है और फिर हम इसमें टमाटर डालेंगे। तो ये दो बारीक कटे हुए टमाटर हम इसमें डाल देंगे। फिर यहाँ पर मैंने ये बारीक कटी हुई शिमला मिर्च ली है वन फोर्थ कप, ये भी हम इसमें डाल देंगे। जब टमाटर सॉफ्ट हो जाएंगे फिर हम इनको मैश करेंगे। तो आप देखिए इस तरह से स्पून की बैक साइड से हम इनको इस तरह से दबा दबा करके मैश कर लेंगे और अच्छे से तेल छोड़ने तक इस मसाले को भून लेंगे। यहाँ पर मैंने ये टमाटर मसाला अच्छे से भून लिया है। अब हम इसमें सूखे मसाले डालेंगे। तो ये मैंने एक टीस्पून इसमें धनिया पाउडर डाला है। इसी के साथ साथ हम इसमें हाफ टी स्पून डालेंगे लाल मिर्च का पाउडर। फिर ये वन फोर्थ टी स्पून हम इसमें हल्दी का पाउडर डाल देंगे। वन फोर्थ टी स्पून ये मैंने काली मिर्च का पाउडर डाल दिया है।
फिर इस मसाले को एकदम मसालेदार बनाने के लिए हम इसमें गरम मसाला डालेंगे। तो ये मैंने वन फोर्थ टी स्पून घर का बनाया हुआ गरम मसाला इसमें डाल दिया है और अब हम इसमें नमक डालेंगे। तो नमक हमने Daliya में भी डाला है, तो यहाँ पर हमें सिर्फ इस मसाले के लिए ही नमक ऐड करना है। तो स्वाद के अनुसार इसमें नमक डाल देंगे। फिर इसके बाद आप देखिए ये जो मसाला मैंने लिया है ये है पाव भाजी मसाला। तो ये दो टीस्पून भर के हम इसमें Special paav bhaji मसाला डाल देंगे। तो यहाँ पर सारे मसालों को हम मिलाकर थोड़ा सा भून लेंगे। फिर इसके बाद हम इसमें डालेंगे पानी। तो अब आपको Daliya किस कंसिस्टेंसी का खाना पसंद है उतना आप इसमें अब पानी ऐड कर सकते हैं। तो मैंने इसमें डेढ़ कप पानी डाला है। इसको मसाले के साथ हम अच्छे से मिला देंगे और जब तक अब इस पानी में उबाल ना आ जाए तब तक हम इसको पकने देंगे। तो आप ये देखिए कुछ इस तरह से इसमें उबाल आना चाहिए और फिर अब हम इसमें ये Daliya और दाल वाला मिक्सचर डाल देंगे। अगर आपको सुबह-सुबह नाश्ता बनाने का टाइम कम मिलता है तो आप रात में ही Daliya और दाल को पका करके फ्रिज में रख सकते हैं और फिर सुबह-सुबह ये चटपटा सा पाव भाजी वाला मसाला बना करके Daliya डाल करके फटाफट से पूरे परिवार के लिए नाश्ता बना सकते हैं। इसके बाद हम इसको तकरीबन पाँच से छः मिनट के लिए पकने देंगे। इससे Daliya और मसाले अच्छे से साथ में पक जाएंगे। और फिर अब आप देखिए एकदम चटपटा सा पाव भाजी के स्वाद वाला जो Daliya है हमारा ये बिल्कुल लगभग तैयार है। बस अब हमने जो मखाना भून कर रखे हैं वो सारे मखाना हम इसमें डाल देंगे। तो यहाँ पर बस हल्का सा मैंने इसको मिला लिया है। अब बस इस Daliya को और चटपटा बनाने के लिए इसमें हम नींबू का रस डालेंगे। तो आधे से एक नींबू का रस हम इसमें इस तरह से निचोड़ कर डाल देंगे। फिर इसमें हम थोड़ा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे और फिर बस इस स्वाद और सेहत से भरपूर Tasty चटपटे से गर्मा गर्म Daliya को हम जल्दी से बिना देर किए सर्व करेंगे। तो जल्दी से आप भी मेरी तरह इसे बनाइए, खाइए और सबको खिलाइए। और फिर मेरी ये Recipe अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ आप इसे लाइक करना बिल्कुल ना भूलें, सभी के साथ इसे शेयर करें और हमारे चैनल Eat Yammiecious को प्लीज़ ज़रूर से सब्सक्राइब करें ताकि आगे भी आपको मेरी ऐसी ही रेसिपीज़ देखने को मिलती रहें। और नई रेसिपीज़ की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन पर क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें। हम नेक्स्ट Recipe के साथ जल्द ही मिलते हैं। Till then enjoy this tasty tasty daliya and thanks for watching Eat Yammiecious.